नमस्कार दोस्तो वागे था आप सबीक अट्टेकी पहां सी यूट्यप सेनके नए वीडियो में तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हूँ इस वाले एक सीवी प्लस का डूम कैमेरा है इसका हमें एक अन्बॉक्सिंग और रिव्यू करेंगे इस वीडियो में आपको इसे इंस्टॉल करके भी दिखाऊंगा, इंस्टॉल कैसे करना है, वो भी सिखाऊंगा, और आप सब कुछ आराम से सीख जाएंगे, अचले वीडियो में आगे चलते हैं, तो दोस्तो हम आ गया है अपने बॉक्स के उफर, और आप यहां पर देख सकते हैं, CP Plus का ब्र लिखा गया है, तो नाइट विजन कैमरा, आजकल सारे कैमरा जी नाइट विजन ही होते हैं, बिरा नाइट विजन का कोई कैमरा आता नहीं है, कोई भी CCTV कैमरा, और यह आदित्या इन्फो टेक के दुवारा वेनज किया जाता है, मैनुफक्चर यहां पर देख सकते हैं, मे बहरोजा नहीं है, इसलिए अगर आपके आसपास में कोई आफलाइन शॉप है, तो आप वहां से आफलाइन शॉप से ही लिए हैं से, पाकी सारे डेल से मैं यहां पर इस साट दिखेंगे तो यहां पर 2.4 मेगा पिक्सर का HD कैमरा है, दिखाए गया है, डूम कैमरा है, और इसका रेंज के बाद कराती है, यह 20 मेटर रेंज है इसका, आप इस कैमरे से 20 मेटर तक की दूरी को आप इजीली देख पाएंगे, 20 मेटर बोलता है, लेकिन 20 मेटर होता नहीं है, इसका एक 14 से 15 मेटर तक ही रेंज है, 14-15 मेटर तक ही औरिजिनली आपको अच्छे से तो दोस्तों कैमरा कुछ इस तरह से हमें देखने को मिलता है, कैमरा देखने में काफी अच्छा लग रहा है, फिनिसिंग काफी अच्छा बनाया गया है, यह स्टीकर का प्लेस थोड़ा गड़बड हो गया है, अच्छे से चिपकाया नहीं गया है, सारे डिटेल्स यहां पर दिया गया, 2.4 मेगापिक्सेल एसटी डूम कैमरा, जो कि 20 मेंटर का रेंज आइस का, 12 बोल्ट डिसी पर चलता है, मैं इंडिया और वाकिक कुछ नहीं है, ओके पास दिपी प्लस का, और यहां पर सीपी प्लस का ओरिजिनालिटी का क्योर्ट गोड़ दिया गया है, यह और यहां पर आपको दो वायर्स देखने को मिलते हैं, आपको यहां पर दो सॉकेट दिये गया है, एक सॉकेट पर इससे आउट लेना है कैमरा से, और इससे DC-IN देना है, मतलब पावर इससे कैमरे को देना है, तो यह कैमरा चलाने के लिए आपको इसका एक SMPS भी लेना पड़ेगा, तो SMPS आपको जब कैमरा सेट अप लीजिएगा, तो आप साथ में ही सारा कुछ लेना होगा इसके, SMPS से यह रेड़ वाले से, SMPS से इसे पावर देंगे हम, और यलो वाले से वीडियो आउट लेंगे इस कैमरे से, दोस्तो साथ ही आप इस कैमरे को इस तरह से यहां से मूव कर सकते हैं, आप इसे कहीं पर भी लगाते हैं, और आपको लगता है कि हाँ इसे थोड़ा साइधार होन चाहिए, तो आप किसी भी साइट में इसे मूव करा सकते हैं, जो कि इस तरह से आपका ओफिस में लग जागा या आपके होम में लग जाएगा कहीं पर भी, और आप इसे इस तरह से मूव करा सकते हैं, दोस्तो मिलते हैं इसके नेक्स वीडियो में, और मैं आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा और वीडियो के एक लाइक जरूर कर दीजेगा तो मैं मिलता है आप से एक लिए वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद